पशु प्रेमी भाइयों, जब हम अपने पशु प्रेम या व्यवसाय के लिए किसी जानवर को अपनी कोशिश अनुसार बेहतरीन खुराक देते हैं, तब भी क्यों जरूरत पड़ती है उनको सप्लीमेंट देने की? कारण यह है कि जब हम एक ही तरह की बेशक एक बेहतरीन खुराक जानवर को हर रोज देते हैं, तो उस खुराक से कुछ तत्व, मिनरल प्रोटीन तो उनकी जरूरत से ज्यादा हो जाती है और कुछ अन्य तत्व जो इस खुराक में कुछ कम है, उनकी कमी हो जाती है। इनको पूरा या कहें तो संतुलित करने के लिए हमें कुछ सप्लीमेंट की जरूरत पड़ती है। कई बार जब हम बिजनेस के तौर पर भी पशु पालते हैं तो कुछ सामग्री लोकल मिलने की वजह से या सस्ती होने की वजह से उसका प्रयोग ज्यादा करते हैं। इसका परिणाम फिर से सप्लीमेंट की जरूरत पड़ती है। अब आगे आपको पहचान भी होनी चाहिए कि आपको किस समय कैसा सप्लीमेंट चाहिए। ऐसे में हमारे प्रोडक्ट हर जानवर के लिए संपूर्ण सप्लीमेंट का काम करते हैं, यानी आपको 10 तरह के अलग-अलग सप्लीमेंट की जरूरत नहीं। हमारा एक ही प्रोडक्ट जानवर की सभी जरूरतों को पूरा करते हुए अपने उद्देश्य को पूरा करता है। जैसे एग फार्मूला, वजन के लिए वेट फार्मूला, दूध बढ़ाने के लिए मिल्क फार्मूला, अपनी पोल्ट्री फीड बनाने के लिए all in one formula, mineral formula, pig formula, toxin binder इत्यादि। अपने प्रोडक्ट के साथ साथ हम जानवर के रख रखाव पर भी रेगुलर टिप्स देते रहते हैं। अपने पशु प्रेम की वजह से ही हम 30 साल से इस व्यवसाय में लगे हुए हैं। पशु प्रेमी भाइयों, जब हम अपने पशु प्रेम या व्यवसाय के लिए किसी जानवर को अपनी कोशिश अनुसार बेहतरीन खुराक देते हैं, तब भी क्यों जरूरत पड़ती है उनको सप्लीमेंट देने की? कारण यह है कि जब हम एक ही तरह की बेशक एक बेहतरीन खुराक जानवर को हर रोज देते हैं, तो उस खुराक से कुछ तत्व, मिनरल प्रोटीन तो उनकी जरूरत से ज्यादा हो जाती है और कुछ अन्य तत्व जो इस खुराक में कुछ कम है, उनकी कमी हो जाती है। इनको पूरा या कहें तो संतुलित करने के लिए हमें कुछ सप्लीमेंट की।